सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ। आज की इस क्लास में हम लोग के रीट इंग्लिश के लिए जो टीचिंग मेथड्स हैं, पेडागोजी है, उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। आप सब लोग मैसेज कर रहे थे कि सर एक इस प्रकार की क्लास हो जिसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हों, पेडागोजी के क्वेश्चंस हों, टीचिंग मेथड्स के क्वेश्चंस हों, तो आज ये इस प्रकार की क्लास होने वाली है। कितने क्वेश्चंस होंगे वो अभी तय नहीं है, लेकिन टोटल आप लोगों को दो या तीन क्लास में लगभग दो सौ क्वेश्चंस आप लोगों को मेथड्स की मैं करवाने की सोच रहा हूं। समय मिला तो बहुत जल्दी जल्दी आप लोगों को मैं ये करवा दूंगा। अब आज की क्लास शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि जो भी candidates REET English language second की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाह रहे हैं, वे कैंडिडेट्स प्ले स्टोर से Winners World एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। वहां आप लोगों को बहुत शानदार टेस्ट सीरीज, बीस टॉपिक वाइज टेस्ट, दस मेजर टेस्ट, उसके बाद में पांच प्री रीट के पेपर्स और उसके बाद भी लगभग साढ़े पांच सौ, छह सौ क्वेश्चंस और प्रैक्टिस के लिए, यानी सोलह सौ क्वेश्चंस। कितने क्वेश्चंस? सोलह सौ क्वेश्चंस। बहुत लंबी प्रैक्टिस होती है, तो जो भी बच्चा इच्छुक है वो निश्चित रूप से उसको लगे कि भी मुझे बहुत प्रैक्टिस करनी है, प्रैक्टिस के लिए अच्छे क्वेश्चन चाहिए, तो वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकता है। अब हम फटाफट शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन जो है वो ये आपकी स्क्रीन पे है। आप लोग भी फटाफट मेरे साथ साथ आंसर करते रहें और मैं इनको ज्यादा समय लिए बिना फटाफट इनको सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन है आप लोगों के पास में, multilingualism occurs because of. Multilingualism किस वजह से पैदा होता है, किस परिस्थितियों के कारण मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति बन जाती है? तो आपके पास ऑप्शंस हैं multicultural learners in a class. यदि एक क्लास में मल्टीकल्चरल लर्नर्स हों, लर्नर्स यानी बच्चे, यदि एक क्लास में अलग-अलग के संस्कृतियों से, अलग-अलग कल्चर से बच्चे होते हैं, तो इस वजह से क्या मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति पैदा हो जाती है। दूसरा है learners trying to learn multi languages, बच्चे एक से ज्यादा भाषाओं को सीखने का प्रयास करते हैं, क्या इस वजह से? तीसरा है teachers from multi cultures या फिर टीचर्स अलग-अलग संस्कृतियों से होते हैं, इस वजह से मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति पैदा हो जाती है, या फिर ऑल ऑफ दीज। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है? ए इसका सही आंसर है। मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति क्या होती है मैं जल्दी से आपको बता दूँ। एक ऐसी क्लास जिसमें भिन्न भिन्न संस्कृतियों को बोलने वाले, भिन्न भिन्न मदर टंग को बोलने वाले, भिन्न भिन्न फर्स्ट लैंग्वेज वाले बच्चे जब एक क्लास में होते हैं तो उस स्थिति को क्या कहते हैं? मल्टीलिंगुअलिज्म कहते हैं। तो वो तभी पैदा होती है जब अलग-अलग संस्कृति के बच्चे एक क्लास में होते हैं। क्लियर हो गई बात? मल्टीलिंगुअलिज्म से क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं फटाफट नोट कर लीजिएगा। पहला ये है, क्या मल्टीलिंगुअलिज्म रिसोर्स है या फिर उनके लिए चैलेंज है? तो ये रिसोर्स है बच्चे के लिए, जबकि टीचर के लिए क्या होता है? चैलेंज होता है। मल्टीलिंगुअलिज्म को फेस करने के लिए जो विभिन्न प्रकार के तरीके हैं उनमें सबसे शानदार तरीका कौन सा माना जाता है? बॉडी लैंग्वेज माना जाता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन, चलते हैं भाई next question. Mostly multilingualism arises in, ज्यादातर मल्टीलिंगुअलिज्म की जो स्थिति होती है वो कहां पैदा होती है? पहली रीजनल स्कूल्स। रीजनल स्कूल का मतलब यह होता है क्षेत्रीय स्कूल, जहां ऐसी स्कूल जहां एक क्षेत्र विशेष के बच्चे पढ़ते हों, जैसे एक गांव की स्कूल हो सकती है, ढाणी की स्कूल हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति पैदा नहीं होती है क्योंकि वहां एक ही कल्चर के बच्चे होते हैं, एक ही संस्कृति के बच्चे होते हैं। दूसरा इंटर स्टेट स्कूल्स, ऐसी स्कूल जिसको इंटरस्टेट होती है, जिनमें एक से ज्यादा स्टेट के बच्चे पढ़ते हैं, तो वहां मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति पैदा हो सकती है। इंटरनेशनल स्कूल्स, ऐसी स्कूल जहां एक से ज्यादा राष्ट्र के बच्चे पढ़ते हैं, उनमें भी किसकी स्थिति पैदा हो सकती है? मल्टीलिंगुअलिज्म की स्थिति पैदा हो सकती है। इसलिए इसका जो सही आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? Both B and C. Clear है भाई? चलो आगे बढ़ते हैं। Question number 3, which of the following is most effective to face multilingualism in a second language class? कौन सा, अ, जो तरीका है वो सबसे ज्यादा प्रभावशाली होता है? तो वो होता है बॉडी लैंग्वेज। बॉडी लैंग्वेज के माध्यम से टीचर मल्टीलिंगुअलिज्म की जो स्थिति उसके सामने पैदा हो जाती है उस स्थिति का सामना ठीक ढंग से कर सकता है। तो ये भी हो गया। उसके बाद में चलते हैं अपन। Which of the following is a basic principle around which a teacher could plan his her examples? ये प्रिंसिपल्स ऑफ टीचिंग इंग्लिश वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। क्वेश्चन फिर देख लीजिएगा।
Which of the following is a basic principle around which a teacher could plan his or her examples? एक एक लाइन को ठीक से समझेंगे। Be sure the examples are accurate and appropriate. Examples दिए जाने चाहिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं होता है कि अनावश्यक एग्जाम्पल दिए जाएँ, आवश्यकता से अधिक एग्जाम्पल्स दिए जाएँ, ऐसी स्थिति नहीं बननी चाहिए। तो ये ठीक बात है। Use the examples as teaching tools only. Examples को टीचिंग टूल के रूप में प्रयोग किया जाना चाहिए, ये बात भी ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो कौन सा हो जाएगा? बोथ ए एंड बी हो जाएगा इसका। क्लियर है अभी? चलो नेक्स्ट देखते हैं question number 5। In the context of pupils with learning difficulties, which one is not a learning difficulty? इसमें आपसे क्या पूछा हुआ है, इनमें से कौन सी लर्निंग डिफिकल्टी नहीं है। जब आप रिमेडियल टीचिंग वाला, अ, टॉपिक पढ़ते हैं तो रिमेडियल टीचिंग में आपको लर्निंग डिफिकल्टीज, जिन डिफिकल्टीज की वजह से बच्चा बाकी बच्चों से पीछे रह जाता है, उनका जिक्र किया हुआ होता है। उनमें से कौन सी इनमें जो दी हुई है, कौन सी एक लर्निंग डिफिकल्टी नहीं है, इसका अब आपको बताना है। पुअर मेमोरी बिल्कुल ठीक है, पुअर मेमोरी की वजह से इसको मेमोरी नहीं कहते हैं, मेमोरी होता है इसका ट्रांसक्रिप्शन, जरूर ध्यान दीजिएगा इस बात को। रिलेटिव पुअर कंप्रेहेंसिव पावर, किसी बच्चे का अपेक्षाकृत कम समझने की शक्ति होती है। कंप्रेहेंसिव पावर का मतलब होता है उसकी समझने की शक्ति, उसकी समझने की शक्ति। तो किसी बच्चे की अपेक्षाकृत कम समझने की शक्ति होती है, वो भी उसके लिए क्या है, वो भी क्या है बेटा उसके लिए learning difficulty. Fail to transfer knowledge, knowledge नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे, नॉलेज कहेंगे, to the related learning areas appropriately. देखो सीखने के बाद बच्चा क्या करता है, उस नॉलेज को ट्रांसफर करता है। जब तक आप नॉलेज को ट्रांसफर नहीं कर पाएँगे, इसका मतलब आपकी लर्निंग जो है वो बहुत ठीक तरीके से हुई नहीं है। जैसे मैं अभी आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, अब ये चीजें आप लोग क्या करेंगे, जहाँ आपके काम आएँगी वहाँ आप इनको ट्रांसफर करेंगे, सीखी हुई चीजों को दूसरी जगह काम में लेंगे। यदि ऐसा बच्चा नहीं कर पा रहा है, इसका मतलब यह है कि उसमें लर्निंग डिफिकल्टी है, वो ठीक तरीके से चीजों को समझ नहीं पा रहा है, इस वजह से वो बाकी बच्चों से पीछे रह जाएगा और उसको रेमेडियल टीचिंग की आवश्यकता होगी। लैक ऑफ गुड बुक्स, ये कोई क्या नहीं होती है, लर्निंग डिफिकल्टी नहीं होती। लैक ऑफ गुड बुक्स को हम क्या नहीं मानते हैं, लर्निंग डिफिकल्टी नहीं मानते हैं। ये उसके पास रिसोर्सेज की कमी हो सकती है, लेकिन ये जो आंसर्स दिए हुए हैं इनमें से ये नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है बेटा? चलो भाई next, आगे चलते हैं। आप लोगों की बड़ी इच्छा थी कि सर एक मैराथन क्लास आप करवा दिए जाएँगे, तो आज कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस हो जाएँ, ठीक है, जितने भी हो जाएँगे अच्छा है, अदरवाइज फिर एक दो क्लास और कर लेंगे। लेकिन मेरी बड़ी इच्छा है कि आप लोगों को, अ, एग्जाम से पहले समय रहते बहुत सारा मैटर आप लोगों को रिवाइज करवा दूँ ताकि आप लोग के एग्जाम में बहुत अच्छे से कर पाए। The aim of remedial teaching program is to provide, remedial teaching का क्वेश्चन है, रेमेडियल टीचिंग प्रोग्राम जो होता है यानी रेमेडियल टीचिंग जो होती है उसको प्रोवाइड करने का उद्देश्य क्या है, आपको यह बताना है। इनमें से देखिएगा पहला option, learning support to pupils who lag far behind their counterparts in school performance. ये जो शब्द जो है, ये जो लैंग्वेज है, ये यदि आपके समझ में आ गई, यदि आपने इसको ट्रांसलेट कर लिया तो फिर आप गलत नहीं करेंगे, इसलिए इसको समझना जरूरी है। लर्निंग सपोर्ट, सपोर्ट करना किनको, पुपिल स्टूडेंट्स को सपोर्ट करना, किस प्रकार के स्टूडेंट को, जो लोग पीछे रह गए, लैग फार बिहाइंड, जो पीछे रह गए हैं किनसे, अपने काउंटर पार्ट से, यानी अपने साथियों से, इन स्कूल परफॉर्मेंस, किसमें, स्कूल परफॉर्मेंस में जो बच्चे अपने साथियों से पीछे रह गए एकेडमिक परफॉर्मेंस में, उन बच्चों के लिए क्या की जाती है, रेमेडियल टीचिंग की जाती है, उपचारात्मक शिक्षण किया जाता है, उनको डायग्नोस किया जाता है और डायग्नोस के बाद में उनको क्या दिया जाता है, रेमेडियल टीचिंग दी जाती है। क्लियर हो गई भाई। Systematic training to develop pupils generic skills, ये भी ठीक बात है, बच्चे की जो जेनेरिक स्किल्स होती हैं उन स्किल्स का सिस्टमेटिक ढंग से क्या करना, डेवलपमेंट करना, ये भी किसका काम होता है, रेमेडियल टीचिंग का काम होता है। जिस भी स्किल में, जिस भी जेनेरिक स्किल में बच्चा पीछे रह गया उसी स्किल को क्या करना, डेवलप करना, तो ये भी सही है, इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा इसका आंसर। चलो भाई नेक्स्ट चलते हैं। Next question, Which of the following is not a principle of helping pupils with the learning difficulties? बच्चे को आपने देखा कि उसमें लर्निंग डिफिकल्टीज हैं, वो बच्चा बाकी बच्चों से पीछे रह रहा है, कुछ वजह है उसकी, और आप उसको क्या करना चाह रहे हैं, दूर करना चाह रहे हैं। तो which of the following is not a principle of helping pupil, उनकी हेल्प करने का कौन सा प्रिंसिपल नहीं हो सकता है। पहला, टीचिंग प्रिपरेशंस, टीचिंग की प्रिपरेशन करना, ये तो ठीक बात है। जो बच्चा जिस स्किल में पीछे रह गया, जो बच्चा जिस एरिया में पीछे रह गया, जो बच्चा जिस क्षेत्र में पीछे रह गया, उसके अनुसार टीचर प्रिपेयर करके उसको आगे लाए, ये तो ठीक बात है।
डिवाइस वेरियस लर्निंग एक्टिविटीज, ये भी ठीक बात है। डिवाइस का मतलब होता है निजात करना, किसी चीज को खोजना, बनाना, पैदा करना। किसको? वेरियस लर्निंग एक्टिविटीज, अलग-अलग प्रकार की लर्निंग एक्टिविटीज, क्योंकि जो आपकी रेमेडियल टीचिंग है वो मल्टी फैसेटेड अप्रोच है, बहुआयामी है ये, इसलिए अलग-अलग प्रकार की टीचिंग एक्टिविटीज आपको क्या करनी पड़ सकती हैं, डिवाइस करनी पड़ सकती हैं, अलग-अलग प्रकार की टीचिंग एक्टिविटीज काम में ली जा सकती हैं। जिस प्रकार का जो बच्चा है, जिस प्रकार को जिस बच्चे की आवश्यकता है, उस आवश्यकताओं के अनुसार आप उसको क्या करवाइएगा, टीचिंग करवाइएगा। तो ये बात भी ठीक है। डिवाइस मीनिंगफुल लर्निंग सिचुएशंस, और क्या कीजिएगा आप, मीनिंगफुल, सार्थक, मीनिंगफुल लर्निंग सिचुएशंस पैदा कीजिएगा, बच्चे के लिए अधिगम परिस्थितियों का निर्माण कीजिएगा ताकि उसका अधिगम जो है, ताकि उसकी जो लर्निंग है वो ज्यादा से ज्यादा हो सके। ये काम भी क्या करेंगे आप करेंगे, ये भी एक प्रिंसिपल है, लेकिन ये किसी प्रकार का कोई प्रिंसिपल नहीं है। Teacher provide home tuition, home tuition किसी भी हाल में सही नहीं हो सकता है, किसी भी क्वेश्चन का आंसर सही नहीं होता है। एक्सेसिव क्या करना, होमवर्क देना, होम असाइनमेंट देना कभी सही नहीं होता है, कम होम असाइनमेंट देना कभी सही नहीं होता है। कई कई बार ओनली लिखा होता है तो ओनली वाले भी अक्सर क्या होते हैं, इनकरेक्ट होते हैं। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन था। उसके बाद में चलिएगा question number eight, what should be the order for the process of remedial teaching. Remedial teaching की प्रोसेस का ऑर्डर क्या होना चाहिए, कर्म क्या होना चाहिए, रेमेडियल टीचिंग को टीचर कहां से शुरू किया जाए। पांच प्रक्रियाएं दी हुई हैं, ये आपके पास फाइव स्टेप्स हैं, आप कहां से शुरू करेंगे इसमें, ये आपके पास ऑप्शंस हैं ए बी सी डी। आप लोग फटाफट आंसर कर लीजिएगा, मैं भी इसको फटाफट आप लोगों को बता रहा हूं। पहले पहले क्या करना चाहिए, सबसे पहले करना चाहिए सेटिंग टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स। सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स को क्या करेंगे, सेट करेंगे। टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स को सेट करने का मतलब क्या है, आप ये तय करेंगे कि किस बच्चे को क्या पढ़ाना है, ये तो तय करेंगे तभी उसको पढ़ा पाएंगे। दूसरा इसमें अडेप्टिंग द करिकुलम, उसके बाद में आप जो पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम को उस बच्चे की आवश्यकताओं के अनुसार बनाएंगे। तो पहला कौन सा है, ये दूसरा हो गया। पहले यानी पांच नंबर पे, पांच नंबर जो है वो पहला है, उसके बाद दो नंबर है, उसके बाद है चार नंबर ऑर्गेनाइजिंग टीचिंग मटेरियल। आपने उसकी आवश्यकताओं के अनुसार जो करिकुलम था, पाठ्यक्रम था, उसको चेंज कर लिया। अब क्या करेंगे आप, अब करेंगे आप पे, उसके बाद जो है वो करेंगे आप पे टीचिंग मटेरियल को ठीक तरीके से ऑर्गेनाइज करेंगे। आपको क्या पढ़ाना है वो आप ऑर्गेनाइज करेंगे और उसके बाद ये आपने ऑर्गेनाइज कर लिया। फिर आप क्या करेंगे, अप्रोप्रिएट टीचिंग स्ट्रेटेजीज अपनाएँगे कि कौन कौन सी टीचिंग स्ट्रेटेजीज, किस टीचिंग कौशल से आप उस बच्चे को पढ़ा देंगे। तो उसके बाद क्या जाएगा, चार के बाद में तीन, और तीन के बाद फिर एक ही बचा है, क्या है, collecting and preparing the support material. उसके बाद में क्या है, अगर कोई और भी सहायक सामग्रियों की आवश्यकता होगी तो वो भी आप देखेंगे। तो इस प्रकार से इसका जो सही आंसर है वो कौन सा है, ए है। एक एक क्वेश्चन को आप फटाफट सोल्व कर लीजिएगा। आज की ये जो क्लास है हम आपका कम से कम समय लेना चाहते हैं, क्योंकि मुझे पता है कि आप में से ज्यादातर बच्चों ने टॉपिक पढ़ रखा है, केवल और केवल आपको प्रैक्टिस चाहिए। आपने मुझे ऐसा ही कहा था कि सर आप हमारी प्रैक्टिस करवा दीजिएगा, तो निश्चित रूप से मैं वही काम करता हूं जो आप लोग कहते हैं, आप लोग जैसा आदेश मुझे देते हैं मैं उसकी पालना करता हूं। हो सकता है एक दो दिन लेट हो जाता हूं। अब कई बच्चे कल कह रहे थे कि सर आपने तीन चार पांच सात दिन से क्लास नहीं ली, तो आप जानते हैं बेटा आप लोगों को टेस्ट सीरीज के लिए पांच सौ, साढ़े पांच सौ क्वेश्चंस मैंने तैयार करके दिए हैं, तो उनको तैयार करने में थोड़ा समय लग गया। फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड के लिए भी इसी प्रकार से एक्सरसाइज जो है, इसी प्रकार से प्रैक्टिस क्वेश्चंस तैयार कर रहे हैं, उसमें थोड़ा समय लग जाता है, लेकिन अब आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होगी, फटाफट आप लोगों के लिए क्वेश्चंस तैयार हो रहे हैं। कितना था भाई इससे पहले वाला, आठवां था या सातवां था? सात कर लिया था, उसके बाद आठवां, आठवां भी हो गया। ये क्वेश्चन नंबर नाइन चलिएगा, question number nine, IEP stands for. IEP का मतलब क्या होता है, जब बच्चे में, ये भी रेमेडियल टीचिंग से रिलेटेड है, जब बच्चे को आपको पता चल गया कि भाई इसमें ये ये कमी है, ये पीछे रह गया, तो जो आप लोग फिर जो तरीके अपनाते हो उनको बाकी बच्चों के बराबर लाने के लिए उनमें से एक क्या है, आईईपी है। एग्जाम में पूछा हुआ है आईईपी स्टैंड्स फॉर, तो आईईपी का मतलब होता है इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशनल प्रोग्राम। ये देखिएगा इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशनल प्रोग्राम, ये है इसका मतलब व्यक्तिगत शैक्षिक कार्यक्रम, इसको ये कहते हैं। तो आईईपी याद रख लेंगे। आईईपी से एक याद आ रहा है मुझे आईपीए, फेनेटिक्स में एक वर्ड होता है, एक फ्रेज आईपीए क्या होता है बताइएगा अभी। फेनेटिक्स में IPA, international phonetic association, international phonetic alphabet, उसको भी याद कर लीजिएगा साथ साथ। Question number ten, remedial teachers should observe the following when dealing with the behavioral problem of pupils. बच्चे की जो व्यवहार से संबंधित प्रॉब्लम्स हैं उस समय टीचर को क्या ऑब्जर्व करना चाहिए, इस ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ भी है।
पहला, should always pay attention to their misbehaviour, हमेशा उसके मिसबिहेवियर पे ध्यान देना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है, जब भी उसका मिसबिहेवियर हो तब ध्यान देना चाहिए, लेकिन हो सकता है कि इनमें से कोई ऑप्शन इससे भी ज्यादा अच्छा हो। दूसरा देखिएगा, always observe the performance of the pupils in class, हमेशा बच्चे की परफॉर्मेंस भी देखनी चाहिए कि वो क्लास में कैसा परफॉर्म कर रहा है। ऐसा तो नहीं है कि वो क्लास में पढ़ाई में तो बहुत अच्छा है लेकिन उसका बिहेवियर ठीक नहीं है। तो आप टीचर को यह भी ध्यान देना चाहिए कि क्लास में उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, in the class and their behaviour in the group, और उनका बिहेवियर यानी बच्चे का जो व्यवहार है अपने साथियों के साथ वो कैसा है, ये इसका सबसे सही आंसर यही है। Give positive reinforcement to pupils behaviour, ये भी सही बात है, ये भी सही है कि गिव पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट, सकारात्मक पुनर्बलन दिया जाए किसको, बच्चे के व्यवहार के। यदि वो कुछ अच्छा व्यवहार करता है तो उसको सकारात्मक पुनर्बलन दिया जाना चाहिए, ये भी ठीक है। Refer to cases to student guidance officers teachers for follow up actions, उसके केसेस को किसी दूसरे टीचर्स को जो उसके लिए बने हुए हैं उनको सौंप दिया जाए, ये नहीं है। देखो अब इसमें ये तो बिल्कुल नहीं है। अगर इसमें से आता कि कौन सा नहीं है, ध्यान दीजिएगा बेटा, आपको ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में मिलेंगे। यदि पूछे कि इनमें से कौन सा नहीं है तब तो ये नहीं है बिल्कुल, ठीक है। अगर आपसे पूछे कि इनमें से कौन सा है, क्योंकि ये तीनों हैं, ये तीनों क्या हो सकते हैं, सही हो सकते हैं, लेकिन इसके तीन आंसर नहीं हो सकते, आपको वहाँ एक करना पड़ेगा और एक जो नहीं हो सकता है वो ये नहीं हो सकता है। बच गए तीन, इन तीन में से जो सबसे उपयुक्त है वो कौन सा है, ये सबसे उपयुक्त है। तो ऐसी स्थिति कई बार आएँगे आपको जब आपको एक से ज्यादा आंसर सही लगेंगे, वो सही होते भी हैं, लेकिन उनमें से जिस ऑप्शन में ज्यादा बातें शामिल होती हैं, जिस ऑप्शन, अ, बहुत सारी बातों को कवर किए होता है एक ऑप्शन, आप उस ऑप्शन को क्या करेंगे, सही मानेंगे। ठीक है बेटा, चलो अभी नेक्स्ट देखते हैं question number 11। Question number 11, The two most common assessment methods are listed as follows for teachers reference. Question समझ गए होंगे क्या क्वेश्चन है, देख लीजिएगा। The two most common assessments, यही बताना है कि दो कॉमन असेसमेंट्स कौन से होते हैं। एक फॉर्मेटिव होता है और एक कौन सा होता है, समेटिव होता है। तो एक फॉर्मेटिव और दूसरा कौन सा, समेटिव। तो ए आंसर इसका ठीक है, ठीक है, बाकी सब में अलग-अलग है लेकिन ये सही है। दो जो आपके पास है वो कौन से हैं, फॉर्मेटिव और समेटिव है। क्लियर है बेटा? फॉर्मेटिव, समेटिव, ये सब लोग जितने भी चीजें हैं इन सब टॉपिक्स को हम आपको डिटेल से पढ़ा चुके हैं, इसलिए यहाँ चर्चा इन पे नहीं करेंगे, अदरवाइज क्वेश्चंस कम रह जाएँगे। चलो नेक्स्ट देखते हैं।
The tools and techniques of evaluation is, ये भी एग्जाम में पूछते हैं कि इनमें से कौन सा टूल्स एंड टेक्निक्स। देखो टूल्स अलग होते हैं, टेक्निक्स अलग होती हैं, लेकिन एग्जाम में जो क्वेश्चन आता है वो क्या आता है, टूल एंड टेक्निक्स आता है। और यदि आपको कोई एक पूछे तब भी आप टूल और टेक्निक्स में से कोई एक लिखेंगे तब भी ठीक है। ये क्लियर बात है कि टूल्स अलग होते हैं, टेक्निक्स अलग होते हैं, लेकिन इनको कॉमन लिया जाता है और एग्जाम में टूल्स एंड टेक्निक्स पूछते हैं, या फिर यदि टूल पूछ लिया, टेक्निक पूछ लिया और ऑप्शन में जो भी है तो आप दोनों में से कोई एक लिख सकते हैं, क्योंकि टूल और टेक्निक्स को कॉमन टॉपिक मान के लिया जाता है, इसलिए हमने यहां कॉमन ले लिया इसका। कौन सा पहला रेटिंग स्केल होता है, दूसरा क्वेश्चनिंग होता है। क्वेश्चनिंग की जगह आपको क्वेश्चनेयर भी लिखा मिल सकता है। क्या लिखा मिल सकता है? क्वेश्चनेयर भी लिखा मिल सकता है, प्रश्नावली लिखा मिल सकता है, केस स्टडी हो सकता है, केस स्टडी हो सकता है, स्टडी भी लिखा हुआ है। उसके बाद में इंटरव्यू हो सकते हैं, अनेक्डोटल रिकॉर्ड्स हो सकते हैं। ये सारे के सारे क्या हैं भाई आपके टेक्निक्स ऑफ इवैल्यूएशन है। इवैल्यूएशन पे जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं आप सबके सब क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे और मैं भी आप लोगों को यहां बहुत सारे क्वेश्चंस करेंगे। Which of the following is not a principle of helping people with learning difficulties? ये क्वेश्चन हमने शायद पहले भी कर लिया, तो इसका डी आंसर था, रिपीट हो गया शायद ये क्वेश्चन। उसके बाद चलते हैं 14, the purpose of evaluation is, मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? बताओ भाई क्या उद्देश्य होता है मूल्यांकन का? इनमें से देखिएगा कौन सा उद्देश्य है। To know about behavioural changes, हाँ ये भी होता है। To help improve school community relationship, school और कम्युनिटी के बीच रिलेशनशिप को बढ़ावा देना, हाँ ये भी है। ठीक है, आप बच्चों का मूल्यांकन कीजिएगा, फिर यदि उनमें कोई दिक्कत आती है, कमी रहती है, तो फिर किनको बुलाइएगा? उनके परिवार वालों को, यानी उनके पेरेंट्स को बुलाइएगा, उनसे बातचीत कीजिएगा, एक कम्युनिटी बॉन्डिंग बनती है। To serve as a guiding principle for selecting supervisory technique, ये एक सुपरवाइजरी टेक्निक भी होती है, यानी इसके माध्यम से आप चीजों को सुपरवाइज भी करते हैं। तो ऑल ऑफ दीज, ठीक है भाई, इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑल ऑफ दीज हो जाएगा। अब देखिएगा एक सही इसका, इसमें ऑप्शन नहीं है लेकिन किसी भी एग्जाम में वो ऑप्शन हो सकता है, to improve the teaching learning process. सभी प्रकार की जो एक्टिविटीज होती हैं उनका उद्देश्य क्या होता है? टू इंप्रूव, क्या उद्देश्य होता है बेटा? To improve, I M P R, to improve the teaching To improve the teaching learning process, L E A R N I N G, learning process. किसको इंप्रूव करना? टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को इंप्रूव करना उनका मकसद होता है। तो हो सकता है किसी ऑप्शन में आपको क्या मिल जाए, ये मिल जाए, तो ये उपयुक्त आंसर होता है। नेक्स्ट देखिएगा क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ चलते हैं। Evaluation is the process of, evaluation किस चीज की प्रोसेस है, किस प्रकार की प्रक्रिया है मूल्यांकन। Determining the extent of, determining the extent of the achievement of objectives. देखो पढ़ाने से पहले क्या तय किए जाते हैं, ऑब्जेक्टिव्स तय किए जाते हैं, लक्ष्य निर्धारित किए जाते हैं। तो मूल्यांकन से यह तय किया जाता है कि जो निर्धारित लक्ष्य हैं उनकी किस स्तर तक प्राप्ति हुई है। क्लियर बात है, इसका मतलब ये तो सही है। इसमें से हमने कईयों के आंसर क्या किए हुए हैं, ऑल ऑफ दीज दिए हुए हैं। क्यों भाई? ताकि आपको एक क्वेश्चन के माध्यम से कई चीजें समझाई जा सकें। Comparing the outcomes of instructions, outcomes of instructions, instruction यहां पढ़ाने से मतलब है, जो आपने टीचिंग लर्निंग प्रोसेस करवाई उसके जो परिणाम आए उनकी क्या करना, तुलना करना। पहले बच्चे किस प्रकार के थे, अब किस प्रकार के हो गए, आपने ये पढ़ाया इस तरीके से पढ़ाया तब किस प्रकार का परिणाम आया, इस तरीके से पढ़ाया तब किस प्रकार का परिणाम आया, ये भी ठीक है। Asserting the quality value of outcomes, quality उनकी गुणवत्ता, उनका महत्व है निर्धारित करना, किनका, परिणाम का। तो ये सारी की सारी क्या है, evaluation is the process of all these, ये है, तो ऑल ऑफ दीज इसका आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा अभी question number 16, language learning starts from, आप जानते हैं स्किल्स कौन कौन सी, एल एस आर डब्ल्यू, ये तो सब जानते होंगे, ऐसा कोई बच्चा नहीं जो इसको नहीं जानता। एल एस आर डब्ल्यू, इनका कर्म भी यही है, learning, sorry listening, speaking, reading and writing, ठीक है। स्किल्स में भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है, कौन सी प्रोडक्टिव होती हैं, कौन सी, किस किस प्रकार का इनका क्लासिफिकेशन होता है, स्किल्स को कैसे कैसे बांटा जाता है, एक बार आप उसको जरूर देख लेना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लिसनिंग हो जाएगा, starts from listening. Communicative approach focuses on, communicative approach किस पर फोकस करती है, ग्रामर पे नहीं करती है, वोकैबुलरी पे नहीं करती है, मैसेज पे करती है। किस पे करती है, मैसेज पे या फिर मीनिंग पे। M E A N I N G, किस पे करती है बेटा, मीनिंग पे करती है। इसका मकसद क्या होता है, इंटरेक्शन होता है, I N T E R A C T I N, क्या मतलब होता है इसका, इंटरेक्शन इसका उद्देश्य होता है, डिस्कशन होता है, D I S C U double S I one, इसका मतलब क्या होता है, डिस्कशन के लिए होता है ये। इसका मकसद होता है कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस को क्या करना, डेवलप करना।
समझ रहे हो ना? कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस को डेवलप करना, बच्चा जो है वो टारगेट लैंग्वेज में क्या करने लग जाए, कम्युनिकेट करने लग जाए, इंटरेक्ट करने लग जाए, ये इसका मकसद होता है। तो इनमें से इसका सही आंसर क्या है? सी है। चलो अभी आगे देखते हैं question number 18, the role of a teacher in communicative language teaching is that of. Teacher का रोल क्या होता है? टीचर का रोल जो होता है वो फैसिलिटेटर का रोल होता है, सहायक का रोल होता है। किसका रोल होता है? सहायक होता है। टीचर कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग में फैसिलिटेट करता है, सहायता प्रदाता होता है, वो सहायक होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फैसिलिटेटर। क्या नहीं होता है? क्या नहीं होता भैया? एडमिनिस्ट्रेटर नहीं होता है, क्रिटिक नहीं होता है, कमेंटेटर नहीं होता है, क्या होता है? फैसिलिटेटर होता है। Next question number 19, selection of 20, selection of language items while determining the second language syllabus should not take into account. Not को जरूर ध्यान देंगे, किस बात का ध्यान नहीं रखा जाना चाहिए सिलेबस निर्धारित करते समय। The minimal disruption of school schedule, school schedule में कम से कम बाधा हो, इस बात का ध्यान नहीं रखा जाता है, बिल्कुल ठीक बात है। तो ये है, इससे कोई लेना देना नहीं है। How easy it is to learn और यूज द आइटम्स, ये ध्यान रखा जाता है। टीचेबिलिटी, लर्नेबिलिटी, अवेलेबिलिटी, वो टॉपिक है ये। तो ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि बच्चा किस प्रकार से उसको समझ पाए, ये सही बात है। How easy it is to teach the concept, teachability का भी ध्यान रखा जाना चाहिए, किस आसानी से इसको पढ़ाया जा सकता है। The frequency and the range of use of the item, ये भी ध्यान रखा जाना चाहिए। तो ये तीनों ठीक हैं, ये नहीं है, तो इसका ये आंसर हो जाएगा। Question number 21, second language acquisition is more effective when. Second language का जो अधिग्रहण है, एक्विजिशन है, वो ज्यादा प्रभावी कब होता है, किस स्थिति में ज्यादा प्रभावी होता है? पहला, is used as the basis for discussing grammatical concepts. जब इसको यूज किया जाए किसका, फॉर डिस्कसिंग, डिस्कस करने के लिए, किसको डिस्कस करने के लिए, ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने के लिए इसको एक आधार के रूप में प्रयोग लिया जाए, तब ज्यादा अच्छा अधिग्रहण होता है। नहीं। Involve periodic revision work by the teacher and the student, क्या उसका पीरियोडिक रिवीजन हो, तब नहीं। Involve mostly self study by student using certain guidelines, बच्चा ज्यादातर सेल्फ स्टडी करे तब, या फिर Is practised in situations familiar to students, या फिर जब उस भाषा की प्रैक्टिस इस प्रकार की स्थिति में की जाए, सिमिलियर सॉरी फेमिलियर सिचुएशंस में, किस प्रकार की situations which are familiar to the students, उस भाषा का प्रयोग इस प्रकार की स्थिति में किया जाए, उस प्रकार की सिचुएशंस में किया जाए जो सिचुएशन बच्चे के लिए क्या है, फेमिलियर है, बच्चा उस परिस्थिति से जानता है, समझता है, उस परिस्थिति में यदि उस भाषा का प्रयोग किया जाए तब उसका सेकंड लैंग्वेज का जो एक्विजिशन है, एक्विजिशन वो ज्यादा ठीक तरीके से होगा उसका। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा। कौन सा बेटा? डी इसका सही आंसर हो जाएगा। समझ में आ गई चीजें? नेक्स्ट चलिए भाई 22, Which of the following is a basic characteristic of communicative language teaching? इनमें से कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग की कौन सी एक विशेषता है? पहला ऑप्शन देखिएगा, an emphasis on learning to communicate through interaction in the target language. बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि हम सीएलटी में किस बात पर जोर देते हैं? लर्निंग पर जोर देते हैं कि क्या लर्निंग करनी है, टू कम्युनिकेटिव, टू कम्युनिकेट होना चाहिए था इसमें, टू कम्युनिकेट थ्रू इंटरेक्शन, किसके जरिए? इंटरेक्शन के जरिए, इन द टारगेट लैंग्वेज। बिल्कुल सही बात है ये। तो ये किसकी एक विशेषता है? सीएलटी की एक विशेषता है। उसमें हम ये करते हैं कि बच्चा टारगेट लैंग्वेज में कम्युनिकेट कर पाए, ये उसका एक उद्देश्य होता है। There is a lot of focus on grammar, ये नहीं होता है। Language activation is limited to classroom activities, ये भी नहीं होता है। क्या भाषा की जो एक्टिविटीज हैं वो क्लासरूम तक सीमित हैं? नहीं। Learners own personal experience are not given importance in the learning process. बच्चे का जो खुद का एक्सपीरियंस है उसको लर्निंग प्रोसेस में इंपॉर्टेंस नहीं दिया जाता है, तो ये भी नहीं है, उसको दिया जाता है, ठीक है, नहीं दिया जाता नहीं, बच्चे के जो खुद के अनुभव हैं उनको भी शामिल किया जाता है, तो ये बात भी सही है, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया वो। चलो अपन आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। Question number 23 is a prerequisite to learning language. पूर्व आवश्यकता है किसी भी भाषा को सीखने की, ये क्या है? पूर्व आवश्यकता है। क्या है वो पूर्व आवश्यकता इनमें से? Motivation, reading stories, knowing words and their meanings, knowledge of grammar. सबसे आवश्यक क्या है? सबसे आवश्यक इनमें से क्या है? मोटिवेशन है। Motivation is key to learning everything. Motivation is key to make everything possible. Motivation से कुछ भी पॉसिबल हो सकता है यदि आप लोग मोटिवेटेड हैं और आपने तय कर लिया कि इस बार हमें बहुत अच्छी रैंक के साथ सिलेक्शन लेना है, तो फिर आप लोगों को कोई नहीं रोक सकता। आप कहीं से भी संसाधन जुटा लेंगे, लेकिन आप मोटिवेट होना आवश्यक है। तो हमेशा अपने आप को क्या रखो बेटा? मोटिवेट रखो। उसके बाद देखिएगा 24, Emphasis on interaction as both the means and the ultimate goal. किस पर जोर देना? एम्फेसिस ऑन इंटरेक्शन, इंटरेक्शन पे जोर देना। जब भी इतना भी आ जाए कि किस पे जोर देना, इंटरेक्शन पे जोर देना, तब आप मान लेना कि ये किसका जिक्र कर रहा है, ये सीएलटी का जिक्र कर रहा है। किसका जिक्र कर रहा है बेटा? ये सीएलटी का जिक्र कर रहा है। Interaction as both the means, किसके रूप में? मींस, साधन के रूप में भी, और अल्टीमेट गोल, अंतिम लक्ष्य के रूप में भी किसको माना जाए, इंटरेक्शन पे जोर दिया जाए, तो वो क्या होती है आप समझ गए होंगे। इसमें क्या है भाई वो? इज द अप्रोच। तो वो कौन सी अप्रोच है? कम्युनिकेटिव अप्रोच है वो, सीएलटी है वो। कौन सी अप्रोच है? कम्युनिकेटिव। देखो सीएलटी में ये कहा जाता है कि सीएलटी में जो इंटरेक्शन होता है वो ही क्या है, मीन्स है, यानी सीखने का माध्यम भी क्या है, इंटरेक्शन है, और सीखना भी क्या है, सीखने का जो गोल है वो भी क्या है, सीखने का जो गोल है वो भी क्या है, इंटरेक्शन। क्लियर होगी बात भाई? तो इसका सही आंसर हो गया डी। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 25 पे। ये देखिएगा, ये आपके पास 25 आंसर कर दो फटाफट इसका answer. The main responsibility of a language teacher as a facilitator is, एक फैसिलिटेटर के रूप में टीचर का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, सॉरी मुख्य जिम्मेदारी क्या होती है, मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी। पहला ऑप्शन है to create a number of opportunities for the learners to use the language meaningfully. ये जहां भी ऑप्शन होता है ये सही ऑप्शन होता है। क्या है इसका मतलब समझाओ? To create a number of opportunities, बहुत सारे अवसरों को पैदा करना, किसके लिए? फॉर द लर्नर, लर्नर के लिए, टू यूज, ताकि वो यूज कर सके द लैंग्वेज मीनिंगफुली, उस भाषा को सार्थक तरीके से यूज कर सके, इस प्रकार की परिस्थितियों का निर्माण करना चाहिए। तो ये उसकी मुख्य जिम्मेदारी है। ठीक है, अब देखो ऑप्शंस तो आपको बाकी भी पढ़ने चाहिए। देखो क्या है दूसरा, to provide a lot of information, बहुत ज्यादा सूचना देना, and make the learners listen to it, और लर्नर्स को उसको सुनाना। नहीं भाई ये नहीं है। बहुत ज्यादा सूचना देना, कम सूचना देना, बहुत ज्यादा होमवर्क देना, कम होमवर्क देना, ये कभी भी सही आंसर नहीं होते हैं। To strictly control the class and cover the syllabus in quick time, class को ठीक तरीके से कंट्रोल करना, नहीं।
टीचर क्लास को कंट्रोल नहीं करता है, टीचर क्लास को कोऑर्डिनेट करता है। क्या करता है? कोऑर्डिनेट करता है, बच्चों के और अपने बीच में क्या स्थापित करता है? समायोजन स्थापित करता है। और cover the syllabus in quick time, ऐसा नहीं है कि जल्दी से सिलेबस करवाना उद्देश्य नहीं होता है। To read the lessons aloud, जोर से लेसन को पढ़ना, and provide explanation for each line, और हर एक लाइन की क्या करना, व्याख्या करना, यह भी इतना आवश्यक नहीं है जितना कौन है, ए आंसर इसका है। तो ए इसका बिल्कुल सही आंसर है। मैं पूरा विश्वास है मुझे ये कि जब आप लोग के ये जो हम आपको लगभग डेढ़ सौ, दो सौ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा देंगे तो फिर आप में से कोई भी बच्चा टीचिंग मेथड्स में कभी कोई दिक्कत उसके नहीं आने वाली है। पिछली बार भी आप लोगों ने उनतीस उनतीस, अट्ठाईस अट्ठाईस मार्क्स हमारे बच्चों ने लाए हैं, जिन्होंने टेस्ट सीरीज ज्वाइन की थी, जिन्होंने कोर्स ज्वाइन किया था। तो इस बार भी जरूर आप लोगों के अच्छे मार्क्स आएँगे। 26 देखिएगा, the main purpose of assessment is, assessment का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? आंसर करो फटाफट। असेसमेंट का मुख्य उद्देश्य क्या होता है बताओ भाई। देखो इसमें है वो लाइन, कौन सी? To improve the teaching learning process, ये है इसका सही उद्देश्य। ठीक है, the main purpose of assessment is to improve the teaching learning process. ठीक है, ये मुख्य उद्देश्य है, बाकी उद्देश्य हो सकते हैं, लेकिन आपसे क्या पूछा है, मेन पर्पस पूछा है, तो ये इसका सही आंसर हो गया। चलो भाई next 27, language skills are best learned. Language skill कौन सी? एल एस आर डब्ल्यू। ये लैंग्वेज स्किल्स इनको बेस्ट तरीके से कब सीखा जा सकता है? ऑप्शन देखिएगा आप लोग। कई बच्चे कहेंगे सर इसको एल से स्टार्ट करके सीखना चाहिए, बिल्कुल ठीक बात है, लेकिन ऑप्शन देखो, ऑप्शन में क्या क्या है। Only through written test and assignments, केवल रिटन टेस्ट के जरिए और असाइनमेंट्स के जरिए नहीं। आगे देखिएगा, if they are taught in an integrated manner, यदि उनको समन्वित तरीके से सिखाया जाए। क्या होता है भाई समन्वित तरीके से सिखाना? इंटीग्रेटेड का मतलब होता है एक दूसरे से मिलाकर। ऐसा नहीं है कि जब तक आप लिसनिंग सीख रहे हैं तब तक आपको रीडिंग राइटिंग से कोई लेना देना नहीं है। सभी चीजें क्या होती हैं आपस में इंटीग्रेटेड होती हैं। तो लैंग्वेज स्किल्स को सीखने का सबसे अच्छा जो तरीका होता है वो कौन सा होता है? इंटीग्रेटेड तरीका होता है। ठीक है, अभी आप लोग जो पढ़ रहे हैं, रीट की तैयारी कर रहे हैं, इसका तरीका भी क्या होना चाहिए? इंटीग्रेटेड होना चाहिए। इंटीग्रेटेड का मतलब आप यहां पढ़ रहे हैं इवैल्यूएशन, तो आपके दूसरे सब्जेक्ट में भी जहां काम आता है वहां से भी इसको जोड़ के देखिएगा, वो क्या होता है? इंटीग्रेटेड अप्रोच होती है।
With the help of challenging, ये सब नहीं है, इसका सही आंसर क्या है? बी है। चलो 28 चलते हैं। The primary objectives of using role play is, role play का क्या उद्देश्य है बताओ भाई। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स, इसका क्या उद्देश्य है? प्राइमरी मुख्य उद्देश्य क्या है? रोल प्ले का जो मुख्य उद्देश्य होता है, आप लोगों ने पढ़ी होगी किसमें, सीएलटी की जो क्लास एक्टिविटीज पढ़ी है, याद आ रहा आपका कुछ? सीएलटी की आपने क्लास एक्टिविटीज पढ़ी है, पढ़ी है ना, उनमें से एक तरीका क्या होता है, रोल प्ले भी होता है। तो देखिएगा इसमें, to evaluate dialogue writing skills, to promote the reading habits, to improve the communicative competence. तो ये इसका सही आंसर है, तो इंप्रूव द कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस, ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। थोड़ी आप लोगों को असुविधा हो रही होगी क्योंकि बार-बार मुझे, अ, गर्मी बहुत ज़्यादा है, आप लोग भी जानते हैं कि बहुत ज़्यादा गर्मी है, इसलिए पसीने बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए बार-बार, लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि पसीने वसीने से बिल्कुल डरना नहीं, ये प्रोसेस है बेटा। आप लोग भी कितनी भी परिस्थितियाँ ऐसी आ जाएँ, कितनी भी दिक्कतें आ जाएँ, मैं जानता हूँ कि यदि आप लोगों ने तय कर लिया है कि हमें जीतना है तो फिर कोई असुविधा मायने नहीं रखती। क्या हो जाएगा, थोड़े से पसीने आ जाएँगे तो क्या फर्क पड़ जाएगा बताओ। अपन सब लोग खेतों में हैं, अभी शाम को खेत में भी तो जाना होता है आप लोगों को, तब नहीं आते क्या? तो ये सब चीजें बहुत नॉर्मल चीजें हैं। ये नहीं कहना कि भाई मैं इसलिए नहीं पढ़ पा रहा हूं, कई बच्चे भी करेंगे सर इसलिए नहीं पढ़ पा रहे हैं कि बहुत गर्मी है, फिर थोड़े दिन बाद में सर्दी आ जाएगी, सर बहुत सर्दी है इसलिए नहीं पढ़ पा रहे हैं, सर ये असुविधा है, वो असुविधा है, ये असुविधा, कुछ भी असुविधा नहीं है। बस आप लोग तो क्या कर लो, अपना लक्ष्य निर्धारित कर लो और ये तय कर लो कि उस लक्ष्य तक जाना है, उस लक्ष्य तक पहुँचना है। मेरे और मेरे लक्ष्य के बीच में यदि कोई भी आ गया, आप मान के चलिएगा कि एक विनर उसको छोड़ता नहीं है, उसको हारना ही होता है, क्योंकि जीतना तो हमें है। ये तो तय है कि हमें जीतना है, तो परिस्थितियों को तो क्या करना पड़ेगा, हारना ही पड़ेगा। चलो फटाफट आगे चलते हैं। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग। उसके बाद में देखिएगा remedial teaching is a part of, remedial teaching किसका पार्ट है, फॉर्मेटिव असेसमेंट का है। किसका बेटा भाई, फॉर्मेटिव असेसमेंट का है। वैसे देखिएगा क्लास टेस्ट जो है ये भी एक प्रकार से क्या होता है, फॉर्मेटिव असेसमेंट ही होता है। क्लास टेस्ट भी क्या है, एक प्रकार से फॉर्मेटिव असेसमेंट ही होता है। तो इसका आंसर क्या हो सकता है, क्लास टेस्ट भी हो सकता है। इसका आंसर ऑल ऑफ दीज भी करेंगे कई बच्चे, लेकिन समेटिव असेसमेंट का हिस्सा नहीं होता है। यानी समेटिव असेसमेंट में कहीं भी रेमेडियल टीचिंग का कोई ऑप्शन नहीं होता है। इसलिए इसके दो आंसर तो सही हो सकते हैं, बोर्ड क्या मानता है वो अलग बात है, लेकिन इसके दो आंसर तो सही हो सकते हैं। फॉर्मेटिव तो 100% सही है। आप सब जानते हैं कि यदि आपने ठीक ढंग से किया है, ऑथेंटिक मैटर पढ़ के किया है, तो बाद तक भी क्वेश्चंस ठीक हो जाते हैं। तो फॉर्मेटिव तो ठीक है, क्लास टेस्ट भी ठीक है, लेकिन दो नहीं हो सकते, ऑल ऑफ दीज नहीं हो सकता क्योंकि समेटिव नहीं हो सकता है, इसलिए इसका आंसर हमने क्या माना है, ए माना है। ठीक है बेटा, चलो आगे चलो। The two areas of CCER, CC comprehensive and continuous and comprehensive evaluation. CC का मतलब आप जानते हैं, उसमें दो पार्ट कौन से होते हैं, स्कॉलिस्टिक एंड को स्कॉलिस्टिक, दोनों ही मान लेते हैं, यही होते हैं सब कुछ, स्कॉलिस्टिक एंड को स्कॉलिस्टिक, शैक्षणिक और सह शैक्षणिक, ठीक है, स्कॉलिस्टिक एंड को स्कॉलिस्टिक, शैक्षणिक और सह शैक्षणिक। आगे देखिएगा, comprehensive in CCE implies that, comprehensive का मतलब क्या होता है, व्यापक होता है कंप्रेहेंसिव का मतलब, विस्तृत व्यापक। तो इसका मतलब क्या है, यानी यहाँ कंप्रेहेंसिव से क्या मतलब है, all the aspect of a child's personality have to be observed, यानी एक बच्चे की पर्सनालिटी के सभी पहलुओं को ऑब्जर्व करना यही है। सभी पहलुओं में क्या आ गए, स्कॉलिस्टिक भी आ गया, को स्कॉलिस्टिक भी आ गया, सभी चीजें आ गई, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। बाकी ऑप्शन आप देख लो वो नहीं है। क्या इसका आंसर सही है? बिल्कुल ए जो है वो इसका सही आंसर है। उसके बाद में देखिएगा question number 32, in communicative teaching teacher promotes communication by, in communicative teaching teacher communication को किस माध्यम से प्रमोट करता है? क्रिएटिंग सिचुएशंस, बिल्कुल ठीक है। टीचर्स टॉक, तीसरा है bounding of alphabets, creating nervousness, nervousness क्यों करेंगे भाई, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये है क्रिएटिंग सिचुएशंस। हमने पहले भी आपको बताया कि जहाँ कहीं भी आ जाए creating opportunities, creating situations for learning, creating opportunities for learning, तो वो आंसर क्या मान लें आप लोग, सही मान लें। Question number 33, remedial teaching is meant for the development of, remedial teaching किसके विकास के लिए बनी होती है? Particular skills not understood by regular teaching, वो स्कूल जो समझ में नहीं आई, किस दौरान, रेगुलर टीचिंग के दौरान जो चीजें समझ में नहीं आई उनको क्या किया जाए, रेमेडियल टीचिंग के दौरान समझाया जाए। एरियाज नॉट प्रॉपरली, वे क्षेत्र जो ठीक तरीके से समझे नहीं गए, किसमें, रेगुलर टीचिंग में, ठीक है, ये भी हो गया, ए भी सही है, बी भी सही है। लिमिटेशन ऑफ क्लास साइज, इसका कोई मतलब नहीं है, क्लास की साइज को कम करने से कोई मतलब नहीं है, तो इसका सही आंसर है both A and B. Question number 34, Question number 34, remedial teaching should be carried out on. Remedial teaching कब की जानी चाहिए? कब की जानी चाहिए भाई बताओ, रेमेडियल टीचिंग कब की जानी चाहिए? आइडेंटिफिकेशन ऑफ सीनियर लर्नर्स, नहीं, सीनियर लर्नर्स के आइडेंटिफिकेशन से कोई मतलब नहीं है। Identification of early learners, identification पहचानना अर्ली लर्नर्स को कोई मतलब नहीं, जल्दी सीखते हैं उनको पहचान के हमें क्या करना है। आइडेंटिफिकेशन ऑफ लेट लर्नर्स, ये तो ठीक बात है, लेकिन इससे भी ठीक एक बात और है, identification of the malady on language test and its causes. Maladies का मतलब प्रॉब्लम है यहां, इसका मतलब क्या है यहां? Difficulty, D I double F I C U L T I, difficulties कह दो, डिफिकल्टी कह दो। डिफिकल्टीज को पहचानना, प्रॉब्लम्स को पहचानना, दिक्कत को पहचानना और उसके कारणों को पहचानने के बाद क्या की जाती है? रेमेडियल टीचिंग की जाती है। डायग्नोस्टिक टेस्ट लिया जाता है एक, उस टेस्ट के बाद फिर क्या की जाती है? रेमेडियल टीचिंग की जाती है। उसके बाद देखिएगा, the material should be according to child's mental age. पढ़ाने का जो मटेरियल है वो बच्चे की मेंटल एज, मानसिक आयु के अनुसार होना चाहिए। मेंटल एबिलिटी, उसकी मानसिक क्षमता के अनुसार होना चाहिए। ग्रेड, उसकी ग्रेड और लेवल के अनुसार होना चाहिए। Which principle of teaching is involved in this statement? इस स्टेटमेंट में कौन सा प्रिंसिपल है? तो करेक्टनेस का नहीं है, एक्यूरेसी का नहीं है, ठीक है, तो कौन सा है? Principle of selection and gradation. Principle of selection and gradation. ये आप जानते हैं सिलेक्शन और ग्रेडेशन क्या है, उसके क्या क्राइटेरिया है, इसको एक क्लास में मैं पहले आपको समझा चुका हूं एक क्वेश्चन के माध्यम से, इसलिए आज इस पे ज्यादा चर्चा अब नहीं करेंगे। क्वेश्चन नंबर 36 को देखिएगा। 36, which principle of teaching English creates a zeal, उत्साह पैदा करता है to learn something new in the language. किसी भी भाषा में कुछ नया सीखने का उत्साह कौन सा प्रिंसिपल पैदा करता है, बताइएगा भाई। तो निश्चित रूप से इसमें कौन सा होगा? प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन। क्या नहीं होंगे? प्रॉपर ऑर्डर ये नहीं है, हैबिट फॉर्मेशन ये नहीं है, प्रिंसिपल ऑफ सिलेक्शन उत्साह पैदा करना है आपको, तो फिर कौन सा है? प्रिंसिपल ऑफ मोटिवेशन बिल्कुल सही है इनमें से जो ऑप्शन। उसके बाद देखिएगा question number 37, remedial teaching involves, remedial teaching में क्या-क्या शामिल है? ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ भी है। Improvement of learning skills, learning skill का इंप्रूवमेंट करना बिल्कुल ठीक है। Rectify a particular problem area, किसी प्रॉब्लम एरिया को, बच्चे को किसी पर्टिकुलर एरिया में कोई विशेष प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को क्या करना, दूर करना, तो ये भी इसका उद्देश्य होता है। तो आइदर ए और बी ये ठीक है। यदि इसकी जगह आता बोथ ए एंड बी, क्या था भाई? बोथ ए एंड बी, तब भी ये आंसर सही होता। बोथ ए एंड बी जब होता तब भी आंसर क्या था आपका? सही था। क्वेश्चन नंबर 38 पे चलते हैं। Question number 38, remedial program is design keeping in mind. Remedial teaching किस बात को ध्यान में रख के की जाती है? ईच स्टूडेंट्स स्ट्रेंथ, हर एक बच्चे की स्ट्रेंथ को ध्यान में रख के नहीं, हर एक बच्चे की वीकनेस को ध्यान में रख के, हाँ ये बात तो ठीक है, बच्चे की वीकनेस को ध्यान में रख के, each students strength and weakness, लेकिन ये ज्यादा सही है, ये ज्यादा सही है। किसी बच्चे की स्ट्रेंथ को भी ध्यान में रखा जाए, किसी बच्चे की वीकनेस को भी ध्यान में रखा जाए। कई बच्चे कहेंगे ना सर केवल वीकनेस को ध्यान में रखा जाए, बच्चा कमजोर क्यों हुआ? अरे भाई ये तो आपको पता चल गया कि ये बच्चा सुनने में इसको दिक्कत है। <coughs> किसमें दिक्कत है इसको? सुनने में दिक्कत है, इसलिए ये सुन के तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन आपने ये देख लिया कि देखकर बहुत अच्छा पढ़ता है, ये आपने उसकी स्ट्रेंथ है ये कि देखकर बहुत अच्छा सीखता है, तो आप वो चीज को क्या कर सकते हैं, दिखाकर सिखा सकते हैं। इसलिए इसका सही आंसर क्या होता है? इसका सही आंसर क्या होगा बेटा? सी होगा इसका। समझ में आ गई भाई? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 39, ये आपके पास क्वेश्चन है। Taking into account the principles of language teaching, principles of language teaching को ध्यान में रख के क्या होता है, उनको साथ लेके चलने से क्या होता है? Teaching can be difficult, teaching difficult हो जाती है। क्या प्रिंसिपल्स ऑफ लैंग्वेज टीचिंग को ध्यान में रख के आप पढ़ाते हैं तो क्या डिफिकल्ट हो जाती है? नहीं। Desired goal of teaching English language can be achieved, आपका जो निर्धारित गोल है, डिजायर्ड गोल है, वो आपका क्या हो जाता है, प्राप्त हो जाता है। तो ये सही बात है, ठीक है। Only linguistic habits can be developed, केवल भाषाई आदतों को विकसित किया जा सकता है, नहीं। Only learning of English as a second language will be enhanced, नहीं। तो क्या है, जो भी आपके उद्देश्य हैं, कुछ भी उद्देश्य रहे हों तो वो आपके पूरे हो जाते हैं। तो इसका सही आंसर क्या है? बी इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आगे चलेगा 40। Communicative approach to English language enables the teacher to, teacher को किसके लिए एनेबल करती है, यानी टीचर को किसके लिए योग्य बना देती है, क्या? कम्युनिकेटिव लैंग्वेज टीचिंग। तो पहला आंसर है एक्सप्लॉइट साउंड साइकोलिंग्विस्टिक प्रिंसिपल्स, क्या करके यदि टीचर कम्युनिकेटिव अप्रोच को अपनाता है तो टीचर क्या कर सकता है, साइकोलिंग्विस्टिक प्रिंसिपल्स को यूज कर सकता है, ये तो ठीक बात है। एक्सप्लॉइट साउंड एजुकेशनल प्रिंसिपल्स, हाँ एजुकेशनल प्रिंसिपल्स को भी, भाषाई जो सिद्धांत है उनको भी काम में ले सकता है, शैक्षणिक जो प्रिंसिपल उद्देश्य हैं उनको भी काम में ले सकता है, जो शिक्षा के जो सिद्धांत हैं। Exploit sound psycholinguistic and educational principles, ये भी ठीक है क्योंकि इसमें ये दोनों शामिल हैं। और फिर एक ऑप्शन उन्होंने क्या दे दिया, ऑल ऑफ दीज, तो बोथ ऑफ दीज यहां देते तो भी ठीक था। अब इसकी स्थिति में क्या जाएगा, ऑल ऑफ दीज, यानी दोनों ही क्या है, सही है, ये दोनों क्या है, सही है। Question number 41, question number 41, the multilingual nature of Indian classroom must be used as a resource. ध्यान दीजिएगा, जो मल्टीलिंगुअल क्लासरूम अपने हैं उनको एक रिसोर्स के रूप में यूज किया जाना चाहिए, उनको एक साधन के रूप में यूज किया जाना चाहिए, उनको एक अच्छाई के रूप में किया जाना चाहिए, उनको बच्चों के एक विकास के रूप में यूज किया जाना चाहिए। यानी सबसे पहली बात जो आप समझेंगे वो ये समझेंगे कि मल्टीलिंगुअलिज्म जो है वो क्या है कि रिसोर्स है, ठीक है, ताकि क्या हो सके, every child feels secure and accepted. यदि आप मल्टीलिंगुअलिज्म को अपनाते हैं तो क्लास में बैठा हर बच्चा अपने आप को क्या महसूस करता है, अपने आप को, अ, सुरक्षित महसूस करता है, अपने आप को स्वीकार किया हुआ महसूस करता है, नेचुरल प्रोसेस में आ जाता है। तो ये इसका क्या है, सही आंसर है। बाकी ऑप्शंस ठीक नहीं है इसके। Every child learns at the same pace, ये कभी भी सही नहीं होता है। हर बच्चा एक समान गति से नहीं सीख सकता है, सारे के सारे बच्चे डिफरेंट होते हैं, सबके सब बच्चों की सीखने की गति क्या होती है, अलग-अलग होती है। तो इसको आप ध्यान रखेंगे। Every children can learn many languages, नहीं, तो इसका सही आंसर जो है वो कौन सा है, ए इसका सही आंसर है। अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 42 पे। 42 पे, according to national curriculum framework 2005, which one of the following is not an objective of language teaching learning? To the competence, योग्य बनाना बच्चे को, to understand what one hears, जो बच्चा सुनता है उसको समझ सके, इसका मतलब उसके लिसनिंग जो स्किल्स हैं उनको क्या किया जाए, इंप्रूव किया जाए। तो ये बात तो ठीक है, ये तो होनी चाहिए। उसके बाद देखिएगा दूसरा, Ability to read with comprehension, बच्चा समझ के साथ पढ़ पाए, ये भी ठीक बात है। एफर्टलेस एक्सप्रेशन, बच्चा बहुत स्वाभाविक तरीके से, बहुत नेचुरल तरीके से क्या कर सके, अपने आप को अभिव्यक्त कर सके, बोल सके। To know the history of language, भाषा का इतिहास जानना, ये उद्देश्य नहीं है, तो ये इसका आंसर हो गया। उसके बाद देखिएगा 43, which of the following is not an assessment tool for learning language learning. Language learning का इनमें से कौन सा असेसमेंट टूल नहीं है? टूल और टेक्निक्स में से ऑब्जर्वेशन शेड्यूल, ऑब्जर्वेशन शेड्यूल यानी बच्चे को ऑब्जर्व करने का जो शेड्यूल है वो तो है, पोर्टफोलियो ये भी है, असाइनमेंट ये भी है, रेलिया ये नहीं है, एक टीचिंग एड होता है। रेलिया क्या होता है? एक टीचिंग एड होता है। It is a teaching aid, T E A C H I N G, teaching aid होता है, it is a teaching aid. समझ में आ गई होगी भाई बात अब। चलो नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following is correct about evaluation? इनमें से कौन सी बात सही है किसके बारे में? इवैल्यूएशन के बारे में। इट ओनली डिलीवर्स जजमेंट, ये केवल जजमेंट देता है, ये यही गलत हो जाता है। मैंने कहा था ना, ओनली ज्यादातर क्या होता है, इनकरेक्ट ही होता है। Does not suggest improvement, evaluation में न केवल जजमेंट होता है बल्कि इंप्रूवमेंट के लिए सजेशंस भी होता है। आप ऐसा नहीं है कि आपने कुछ किया और मैंने कह दिया कि गलत है, नहीं, उसका सही भी तो बताऊं मैं कि उसका सही क्या है। उसके बाद में formative and summative terms are coined by Noam Chomsky, नहीं, माइकल स्क्रीवेन। फॉर्मेटिव और समेटिव किसने किए थे? माइकल स्क्रीवेन से। नॉम चॉम्स्की का संबंध जो है वो किससे है? सीएलटी से है। It's, it is applicable during and at the end of teaching program, ये ठीक बात है कि इवैल्यूएशन जो है ये टीचिंग के दौरान भी होता है, ड्यूरिंग भी होता है, और कहां होता है? At the end of a teaching program, तो ये सही है, ठीक है। It is by all means optional, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, ऐसा नहीं होता है ऑप्शनल नहीं है कि आप चाहो तो मूल्यांकन हो जाए और नहीं हो बच्चे का, ऐसा नहीं है, ऑप्शनल नहीं है। क्वेश्चन नंबर 45 देखिएगा, Who coined the terms formative and summative assessment? Michael Scriven, अभी जिक्र किया था हमने। फॉर्मेटिव और समेटिव ये जो टर्म दी थी ये किसने दी थी? डेल हेम्स ने क्या दिया था? फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखो, डेल होम्स ने क्या दिया था, नॉम चॉम्स्की ने क्या दिया था। तीनों ऑप्शन हमने जानबूझ के तीनों ऑप्शन ऐसे लिए हैं, तो आप जरूर इनको देखिएगा, रिवीजन कीजिएगा अपना फटाफट। Question number 46, the nature of formative evaluation is, फॉर्मेटिव इवैल्यूएशन का नेचर जो होता है वो डेवलपमेंटल होता है। कैसा होता है? डेवलपमेंटल होता है। समेटिव का कैसा होता है? टर्मिनल होता है। ये summative, S U double M A T I V, ये क्या होता है? समेटिव होता है। ये क्या होता है? F O R M A T I V, ये फॉर्मेटिव होता है। ठीक है, फॉर्मेटिव जो है ये कैसा हो सकता है? फॉर्मल होता है या इनफॉर्मल होता है, दोनों हो सकता है। ठीक है, फॉर्मेटिव जो है वो कैसा हो सकता है? फॉर्मल भी हो सकता है और कैसा है? इनफॉर्मल भी हो सकता है। इवन समेटिव भी फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों हो सकते हैं, लेकिन मुख्य रूप से समेटिव जो होता है वो फॉर्मल ही होता है, लेकिन कुछ इनफॉर्मल एक्टिविटीज भी होती हैं जो किसमें शामिल होती हैं? समेटिव में होती है, लेकिन मुख्य रूप से समेटिव जो होता है वो फॉर्मल होता है, जबकि आपका जो फॉर्मेटिव होता है ये फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों होता है। इनका नेचर कैसा होता है? फॉर्मेटिव का डेवलपमेंटल होता है, जबकि समेटिव का कैसा होता है? टर्मिनल होता है। Question number 47, the term communicative competence was coined by Dell Hymes. आप सब जानते हैं, इस पे चर्चा नहीं करेंगे ज्यादा। आप लोग रिवाइज कीजिएगा फटाफट और लिखिएगा कि four components of communicative competence. जब मैंने आप लोगों को सीएलटी पढ़ाई थी तब बताए थे फोर कंपोनेंट्स कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस के। फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखिए, देखते हैं किस किस के याद है, देखते हैं किस किस के याद है, फटाफट लिखिएगा। जब तक हम इसका आंसर करते हैं, what is not true about communicative language teaching. Communicative language teaching का इसके बारे में कौन सा सही नहीं है, बताओ भी कौन सा इसमें से सही नहीं है। पहला देखिएगा, there is no authoritative universally accepted model of communicative language teaching. कोई भी यूनिवर्सली एक्सेप्टेड मॉडल नहीं है कि सीएलटी इसी तरीके से पढ़ाई जाए। जिस भी तरीके से बच्चे की कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस डेवलप हो जाए उसी तरीके से पढ़ा दीजिएगा। सब सब लोगों का अलग-अलग क्या हो सकता है, तरीका हो सकता है। तो ये सही बात है। It is an integration of grammatical and functional teaching. दोनों टीचिंग शामिल होती हैं इसमें, ग्रामेटिकल भी और फंक्शनल भी, यानी कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस भी और लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस भी दोनों शामिल होती हैं। The goal of communicative language teaching is to develop linguistic competence, यानी इसका उद्देश्य केवल और केवल लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को डेवलप करना होता नहीं, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस को भी और किसको, लिंग्विस्टिक को भी और किसको, कम्युनिकेटिव को भी, दोनों डेवलप करना होता है। तो ये इसका आंसर हो गया। Communicative competence includes both grammatical and socio linguistic competence, तो ये भी सही है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद में देखिएगा क्वेश्चन नंबर 49, Communicative language teaching focuses on, communicative language teaching किस पे फोकस करती है? सक्सेसफुल कम्युनिकेटिंग थ्रू ट्रांसलेशन, नहीं, ट्रांसलेशन का कोई संबंध नहीं है सर, ठीक है। Appropriate use of grammatical structures, ये भी नहीं है, ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर्स का नहीं है इसमें। Structures and forms more than on meaning, structures and form ज्यादा इंपॉर्टेंट है किससे? मीनिंग से, ये भी नहीं है। कम्युनिकेटिव थ्रू ओरल लैंग्वेज, तो ये इसका क्या है, सही हो जाएगा। कम्युनिकेटिंग थ्रू ओरल, इनमें से यही ऑप्शन सही है, जो इस क्वेश्चन में जो ऑप्शन दिए हुए हैं उनमें से ये ठीक है। Question number 50, communicative competence combines, communicative competence में कौन कौन सी चीजें शामिल होती हैं बताओ भाई। लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस होती है, बिल्कुल सही बात है, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस होती है, and ability to use the language appropriately, ये तो बिल्कुल सही है। कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस में लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस शामिल होती है, ये सही बात है। और क्या है, the ability to use the language, language को ठीक तरीके से यूज करना, यूज ऑफ लैंग्वेज किससे संबंधित है? सीएलटी से संबंधित है। इंटरेक्शन किससे संबंधित है? सीएलटी से संबंधित है। डिस्कशन, डिस्कोर्स किससे संबंधित है? सीएलटी से संबंधित है। तो ये तो सही है। Grammatical competence and ability to use the structures correctly, नहीं, ये नहीं है। Linguistic competence and grammatical competence दोनों एक ही चीज होती है लगभग। Linguistic competence and grammatical competence एक ही बात है। Grammatical competence and correct pronunciation ये भी नहीं। तो इनमें से जो सही आंसर है वो कौन सा है? <coughs> ए इसका सही आंसर है, ठीक है भाई। चलो और कर लेते हैं क्वेश्चंस, क्वेश्चंस कुछ और कर लेते हैं। One of the fundamental principles of second language teaching is, कौन सा फंडामेंटल प्रिंसिपल है? ग्रेडेशन, एक्सप्लेनेशन, कंटेंशन। कंटेंशन तो विवाद होता है, ये है ही नहीं कुछ। रिलैक्सेशन भी नहीं है, एक्सप्लेनेशन ये है, gradation, principle of selection and gradation, तो ये है इसका answer. 52, in communicative language teaching which of the following is correct, इनमें से कौन सा सही है? आप लोग भी आंसर करते जाया करो फटाफट, साथ साथ आंसर करते रहो। In communicative language teaching which of the following is correct? Grammatical accuracy नहीं, रूल्स ऑफ ग्रामर नहीं, फ्लुएंसी इन एक्सप्रेशन ये सही है। फ्लुएंसी, सीएलटी का संबंध किससे होता है? एक्सप्रेशन से होता है, उसकी फ्लुएंसी से होता है। और यदि आपके पास ऑप्शन होता fluency, accuracy, both of these, तो आप क्या लिखते हैं? फ्लुएंसी एंड एक्यूरेसी दोनों चीजों पे फोकस होता है। इनमें से आपका आंसर क्या है? सी आंसर है।
कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस इंक्लूड्स, अलग अलग क्वेश्चन आए हुए हैं सीएलटी पे, सारे के सारे क्वेश्चन ये एग्जाम में पूछे हुए हैं, आप लोग इनको ध्यान से देखेंगे। Communicative competence includes only grammatical knowledge, नहीं, ओनली ग्रामेटिकल नॉलेज बिल्कुल नहीं। Both grammatical knowledge and ability to use this knowledge to perform their function, ये सही है। ग्रामर का यूज करना, फिर उसको ग्रामर का नॉलेज लेना, फिर उसको ठीक तरीके से यूज करना। ओनली एब्स्ट्रैक्ट ग्रामेटिकल नॉलेज ये नहीं है, ओनली लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंस ये भी नहीं है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। सीएलटी पर अलग-अलग तरीके से घुमा घुमा के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इन ऑप्शंस को भी देख लो, पहले वाले ऑप्शन थे वो भी लगभग इससे मिलते जुलते थे, लेकिन भाषा अलग होती है, तो आप लोग इस बात का जरूर से जरूर ध्यान रखेंगे। Question number 54, if a student does not take interest in learning English, the teacher should, तो टीचर को क्या करना चाहिए? एक बच्चा इंग्लिश सीखने में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है तो टीचर क्या करे उसके साथ? कॉल हिज और हर पेरेंट्स, उसके मां बाप को बुलाए। कन्विंस हिज और her of the importance of learning, उसको ये बताए कि पढ़ाई का क्या महत्व है, ये तो एक हो सकता है, ये तो बिल्कुल नहीं हो सकता। Do action research to know his और हर प्रॉब्लम, ये सही है, यानी आप रिसर्च कीजिएगा कि बच्चे का इंटरेस्ट क्यों नहीं है, उसके कारणों तक जाइएगा, फिर आपको पता चलेगा कि बच्चा इंटरेस्ट क्यों नहीं ले रहा है, उसके अनुसार आप कार्रवाई करेंगे। Ask him और her to focus more on other subjects which interest him, नहीं, ये भी नहीं है, तो इसका आंसर हमें मिल गया है। Question number 55, which of the following is an incorrect assumption in language teaching? Incorrect assumption कौन सी है, इनकरेक्ट मान्यता धारणा कौन सी है? पहला देखिएगा, learners acquire language by trying to use it in real situation, ये तो बिल्कुल ठीक बात है। लर्नर क्या करता है, एक्वायर करता है लैंग्वेज को, क्या करके, ट्राई करके, टू यूज, उसको यूज करने की ट्राई करके, किसमें, इन रियल सिचुएशन, ये तो बिल्कुल ठीक है। Learners first language play an important role, ये भी ठीक है। लर्नर की जो फर्स्ट लैंग्वेज है वो सही है, वो इंपॉर्टेंट रोल पैदा करती है, मदर टंग है, फर्स्ट लैंग्वेज है। Language teaching should have focus on communicative activities, ये भी ठीक बात है। लैंग्वेज टीचिंग में कम्युनिकेटिव एक्टिविटीज पे ध्यान दिया जाना चाहिए। उसके बाद डी देखिएगा, language teaching should give importance to writing rather than speech, ऐसा नहीं है, राइटिंग पे दिया जाना चाहिए, स्पीच पे नहीं दिया जाना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो इसका सही आंसर जो है वो इसमें पूछा है इनकरेक्ट पूछा है, तो ये इसकी इनकरेक्ट हो जाएगी, ठीक है, तो इसका डी आंसर हो जाएगा।
चलो अभी आगे चलते हैं। क्लास लंबी हो रही है, हम्म, लेकिन अब समय यही है कि ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करवाएं। आप लोगों का ही कहना था कि सर एक लंबी सी क्लास की जाए, तो मैं चाह रहा हूं कि दो तीन क्लास में कंप्लीट हो जाए सारे question. Mother tongue influence MTI can be effectively minimised. Mother tongue influence क्या होता है? दूसरी भाषा को सीखने में आपकी जो मदर टंग है उसका प्रभाव बाधित आ जाता है। उसको मिनिमाइज कैसे किया जा सकता है? Using mother tongue more often, mother tongue को ज्यादा यूज करके नहीं, giving examples from mother tongue नहीं, giving a lot of sorry giving a lot of exposure to the target language ये भी नहीं, giving inputs from the target language in a simple and graded manner. Target language के जो इनपुट्स हैं जो आपको सिखाना है उसको सिंपल और ग्रेडेड मैनर में सिखाइएगा, ग्रुप बना के सिखाएगा, क्रमबद्ध तरीके से सिखाइएगा, सिंपल तरीके से सिखाइएगा, तो ये हो सकता है। तो इसका डी आंसर हो जाएगा। 57, one of the principles of material preparation for language learning is that, कौन सा एक है प्रिंसिपल क्या करने का? मटेरियल प्रिपरेशन करने का, यानी मैटर तैयार करने का, किसके लिए? For language learning is that, वो क्या है? Complex material should be chosen, difficult matter चुनना चाहिए क्या? नहीं। बहुत सारे लोग करते भी हैं कि बच्चे को ऐसे ऐसे क्वेश्चंस दिए जाएं डिफिकल्ट, जिनका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बच्चा थोड़ा सा डर जाए, फिर उसको लगे कि नहीं नहीं यार ये तो मुझे तो बहुत कुछ नहीं आता है, ये क्वेश्चन मुझे भी करने पड़ेंगे, अनावश्यक डर हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए। बहुत सामान्य सामान्य सी चीजें आपको पढ़नी चाहिए, कॉन्सेप्ट बेस्ड पढ़नी चाहिए, ताकि आप लोगों के एग्जाम में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती। कई तो क्वेश्चंस ही ऐसे होते हैं जो केवल डराने के लिए बनाए जाते हैं, उनका एग्जाम से कोई लेना देना नहीं होता है। ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, यानी कॉम्प्लेक्स मटेरियल नहीं होना चाहिए। Grading of the material should be done, ये तो ठीक बात है। मटेरियल की क्या की जानी चाहिए? ग्रेडिंग की जानी चाहिए। ग्रेडिंग जानते हो ना, ग्रुपिंग। ग्रुपिंग हमने आपको पढ़ाया था, सेमेंटिक ग्रुपिंग, लेक्सिकल ग्रुपिंग, ठीक है। Any kind of material can be chosen, कोई भी मैटर चुनने नहीं। Small amount of material should be chosen, थोड़ा सा मैटर लेना चाहिए नहीं, ये भी नहीं है। तो इसका आंसर हमने आपको बता दिया है बी। उसके बाद देखिएगा क्वेश्चन नंबर एट, 58, रेमेडियल टीचिंग क्या करती है? आंसर करो भाई फटाफट इसका। Remedial teaching fill the gaps that creeps into pupils learning. Pupils learning यानी बच्चे की लर्निंग में जो गैप आ जाता है उसको पूरा करती है। कौन करती है? रेमेडियल टीचिंग करती है। बिल्कुल सही बात है ये। Rectifies the concepts which have been misunderstood, उन कॉन्सेप्ट्स को ठीक करना जो बच्चा ठीक से समझ नहीं पाया, ये भी ठीक बात है।
Which have not been understood ज्यादा अच्छा रहता, which have not been understood, क्योंकि मिसअंडरस्टूड का मीनिंग अलग होता है। Help in retaining homogeneity in the class, ये शब्द होता है एक रूपता, क्लास में एक रूपता पैदा करने में हेल्प मिलती है। सही बात है, जो बच्चे पीछे रह गए उनको क्या किया जाए, बाकी के साथ लाया जाए, तो क्लास क्या हो जाती है, एक रूप हो जाती है। ऑल ऑफ दीज इसका सही आंसर है। देखो बेटा, रेमेडियल टीचिंग में इनमें से कोई एक भी हो सकता था ऑप्शन, तीन ऑप्शन कोई और होते, कोई एक होता इनमें से, इसलिए आप एक एक ऑप्शन पे क्या कीजिएगा, ध्यान दीजिएगा ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आए। Communicative language teaching replaced basically, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, थोड़ा विवादित क्वेश्चन भी है क्योंकि इसका जो आंसर है वो क्या है। देखो मैं ये मानता हूं कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, सिचुएशनल लैंग्वेज टीचिंग होना चाहिए, क्योंकि जब अप्रोच डेवलप हुई तो पहले क्या हुई, स्ट्रक्चरल हुई, फिर क्या हुई, सिचुएशनल हुई, और फिर कौन सी हुई, सीएलटी हुई। तो इस हिसाब से तो क्या आ गया, सिचुएशनल आ गया। लेकिन सिचुएशनल जो अप्रोच है वो बेसिकली उसमें भी क्या है, स्ट्रक्चर्स का ही तो यूज है, S T R E C T U R E, structures का यूज है किसमें, सिचुएशंस में, पर्टिकुलर सिचुएशंस में। इसलिए एक बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है और इसका सही आंसर क्या माना हुआ है, स्ट्रक्चरल टीचिंग माना हुआ है, ये इसका सही आंसर माना हुआ है। अब आप लोग अपने हिसाब से इसको देख लें कि इसका आंसर क्या होना चाहिए, ठीक है। बोर्ड ने इसका आंसर क्या माना था, स्ट्रक्चरल माना था। मुझे अभी भी ये लगता है कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए, सिचुएशनल होना चाहिए, लेकिन फिर भी आंसर तो जो बोर्ड मानता है वो ही होता है। और पिछली बार भी बहुत सारे बच्चों ने इस प्रकार के क्वेश्चंस आए थे, आंसर्स भी बच्चों ने सही भी जमा कराए थे, लेकिन नहीं माना कईयों का। हम लोग सौभाग्यशाली थे कि हमने एक फेनेटिक्स का लगाया था आप लोगों ने, तो वो मान लिया था, तो मान भी लेते, कई बार नहीं भी मानते हैं। सिचुएशन क्या थी वो मैंने आपको बता दिया इसके बारे में। कंप्रेहेंसिव इन सीसीई इंप्लाइज, ये भी शायद रिपीट हो रहा है। कंप्रेहेंसिव सीसीई में क्या मतलब होता है, all the aspects of child's personality have to be observed, ये इसका सही आंसर है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा question number 61, complete the following by selecting correct alternative. Feedback is, feedback क्या होता है ये बताना आपको। Feedback is an independent activity. Teaching में कोई भी एक्टिविटी इंडिपेंडेंट नहीं होती है, सब कुछ इंटीग्रेटेड होता है, एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। पार्ट ऑफ टीचिंग प्रोसेस, ये तो ठीक बात है। The end of the teaching process, ये नहीं होता है। यूजलेस एक्टिविटी, ये नहीं है। तो टीचिंग प्रोसेस का एक पार्ट होता है फीडबैक। इनमें से जो आंसर है वो बी इसका सही आंसर है।
Remedial teaching is a part of, ये हमने देख लिया, फॉर्मेटिव असेसमेंट का है, ठीक है। Which of the following statement is true, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? पढ़ो भी, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है? पढ़ लिया होगा अब तक तो। All formative task are meant for assessment, सारे के सारे किसके लिए होते हैं? असेसमेंट के लिए होते हैं। दूसरा देखो, formative assessment to be effective must be conducted only after teaching lesson. नहीं, फॉर्मेटिव तो टीचिंग के दौरान होते हैं। While all formative task are meant for improving teaching learning, some are used for assessment too. ये ठीक बात है, ज्यादातर जो फॉर्मेटिव होते हैं वो इंप्रूवमेंट के लिए होते हैं, लेकिन कुछ असेसमेंट के लिए भी होते हैं। तो ये इसका सही आंसर है। Formative assessment help us to grade students, नहीं, ये फॉर्मेटिव असेसमेंट नहीं करता है, समेटिव असेसमेंट करता है। ये जो काम है ये किसका है? बच्चों को ग्रेड देना, बच्चों को प्रमोट करना, ये काम किसका है? ये समेटिव असेसमेंट का है। S U double M A T I V, summative assessment. ये किसका बेटा? ये समेटिव असेसमेंट का काम है। नेक्स्ट देखिएगा question number 64, remedial teaching as a part of formative assessment means. Remedial teaching किसका पार्ट है? फॉर्मेटिव का है, ये तो पता चल गया। इसका मतलब क्या होता है? Diagnosing and addressing gaps in learning, ये ठीक बात है। डायग्नोज करना और फिर जो गैप रह गए थे उनको पूरा करना, तो ये सही बात है। इसका सही आंसर क्या है? ए है इसका। समझ में आ गई होगी बात भी। Question number 65, the main purpose of assessment is, मुख्य उद्देश्य क्या है? To improve the teaching learning process, ये मुख्य उद्देश्य है। The main responsibility of language teacher, ये भी शायद रिपीट हो रहा है, to provide a lot of information नहीं है, नहीं। ये देखो क्वेश्चन रिपीट ये क्यों हुआ है? ये क्वेश्चन दो बार पूछा हुआ है। पहले वाले में ये जो डी वाला ऑप्शन था ये ए ऑप्शन था, लेकिन अब ये क्या दिया हुआ है? डी ऑप्शन दिया है। इसका मतलब क्या है? क्वेश्चन यदि रिपीट भी होता है तो ऑप्शन ऊपर नीचे भी हो सकते हैं। तो इसका सही आंसर ये है, to create a number of opportunities for learners to use language meaningfully.
The main aim of communicative language teaching is, मुख्य उद्देश्य क्या है? प्रोवाइड कम्युनिकेटिव कंपिटेंस, ये तो है ही है। फोकस ऑन द स्ट्रक्चर्स, नहीं, स्ट्रक्चर का संबंध इसमें नहीं है। Emphasize the use of language as library language, ये नहीं है। Encourage learners to speak like native speakers of the English, नहीं, ये मुख्य उद्देश्य नहीं है। मुख्य उद्देश्य ये है, हालांकि ये भी उसमें होता है कि बच्चा क्या करे, नेटिव स्पीकर्स की तरह बोले, लेकिन कम्युनिकेटिव कॉम्पिटेंस डेवलप हो जाती है तो उसमें ये चीज शामिल हो जाती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका सही आंसर हो जाएगा। One of the task of teacher in communicative language teaching is to, क्या है उसका उद्देश्य? पहला देखिएगा, collect information about social background of the learners, नहीं, ये मुख्य उद्देश्य नहीं है कि बच्चे के सोशल बैकग्राउंड के बारे में जानकारी ले। Determine the language needs of the learner, बच्चे की लैंग्वेज नीड्स को निर्धारित करना। ये क्या है, इसको थोड़ा समझ लेते हैं। लैंग्वेज नीड्स से क्या मतलब है कि बच्चे की जो एल एस आर डब्ल्यू है, इनमें कौन सी स्किल को कितना इंप्रूव करने की आवश्यकता है, बच्चा का कौन सी स्किल कितना डेवलप है ये पता करके फिर जो स्किल कम डेवलप है उसको क्या करना, डेवलप करना। तो सही तो ये है इसका। Provide suitable classrooms, suitable classroom provide करवाना नहीं। Send progress report to the parents, नहीं, मुख्य उद्देश्य ये है। ठीक है, अगर ऐसा कोई ऑप्शन आता है तो आप ये चूज करेंगे डी वाला। 69, which of the following is not an important principle of language teaching? कौन सा इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल नहीं है? The student should learn a language by doing it, doing, learning by doing, ये तो है करते हुए सीखना। The student should proceed from concrete to abstract, maxims आपने पढ़ी होंगी तो और मैक्सिम में ये भी सही है, क्या बच्चे को कहां से पढ़ाया जाए? कॉन्क्रीट से एब्स्ट्रैक्ट पढ़ाया जाए। कॉन्क्रीट से C O N C R E T, concrete to A B S T R E C T, concrete to abstract पढ़ाया जाए। The teacher should always joke in the class, ये नहीं है। The teacher should always tell joke in the classroom, teacher हमेशा क्लास में जोक सुनाता रहे, ये कोई उद्देश्य नहीं होता है। तो the teacher should try to motivate the learners, motivate तो करना चाहिए, टीचर को कोशिश करनी चाहिए कि बच्चे को क्या रखे, मोटिवेट रखे, अपने बच्चों को उत्साहित रखे, जोश भरे उनमें। आप लोगों में भी जोश होना चाहिए। मैं कोशिश करता हूं कि मेरे बच्चे क्या रहे, सेल्फ मोटिवेटेड रहे। अपने आप से तय कर लो कि जीतना तो है ही है, हमें कोई हरा नहीं सकता, क्योंकि जिसने ठान ली, मान ली तो हार है और ठान ली तो जीत है। आप सब लोगों ने ठान रखी है, ये मुझे पता है, क्योंकि मैंने ठान रखी है कि मेरे बच्चे जीतने चाहिए। चलो आगे बढ़ते हैं इसी जोश के साथ। Next question, Remedial teaching pays greater attention to students who, remedial teaching किस प्रकार के बच्चों पर ज्यादा ध्यान देती है? आर प्रोफिशिएंट इन इंग्लिश, जो इंग्लिश में प्रोफिशिएंट होते हैं, कुशल होते हैं, एक्सपर्ट होते हैं, उन पे नहीं। Are likely to go abroad, जो बच्चे विदेश जाने वाले हैं उन पे नहीं। हैव फॉलन बिहाइंड अदर्स, जो बाकी बच्चों से पीछे रह गए। पिछली बार एक क्वेश्चन आया था किस प्रकार के बच्चों को, तो उसमें आंसर, अ, ऑप्शन था स्पेशली नीडी बच्चों को, तो वो भी हो सकता है, ठीक है। जो बच्चे किसी भी वजह से पीछे रह गए उन बच्चों के लिए क्या होती है, चाहे वो स्पेशल नीड वाले बच्चे हों, ठीक है, या किसी और वजह से पीछे रह गए हों, उनके लिए क्या हो सकती है, रेमेडियल टीचिंग हो सकती है, ठीक है भैया। उसके बाद देखते हैं, remedial teaching syllabus should be based on, किस पर निर्धारित होना चाहिए? Teachers impression of the language difficulties, नहीं, टीचर मानता है कि भाई ये ये डिफिकल्ट चीजें हैं उस पर नहीं। स्टूडेंट्स इंटरेस्ट, ये भी नहीं। An analysis of errors made by learner, analysis of the future, ये भी नहीं। ये इसका सही आंसर है, समझ लेते हैं कैसे। एनालिसिस करने के बाद किसकी, उन गलतियों का जो बच्चों ने की है, बच्चे किस प्रकार की गलतियाँ कर रहे हैं, कहाँ पीछे रहे हैं, उनका एनालिसिस करने के बाद वो क्या करे, रीडिंग, रेमेडियल टीचिंग सिलेबस को डिसाइड करे, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट देखते हैं, 72, आंसर करो भाई फटाफट। 72, a good language proficiency test, proficiency test कैसा होता है? डायग्नोस्टिक टेस्ट होते हैं, प्रोफिशिएंसी टेस्ट होता है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट कैसा होता है बताएगा, कमेंट बॉक्स में लिख के बताए प्रोफिशिएंसी टेस्ट कैसा होता है, आपका उस क्षेत्र में कितना नॉलेज है। इसका संबंध किसी, अ, कोर्स <coughs> सॉरी भाई, इसका संबंध किसी कोर्स से नहीं होता है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो होता है उसका संबंध किसी कोर्स से नहीं होता है, उसकी ओवरऑल जो एबिलिटीज वो देखी जाती है। Is entirely made up of only one type of questions, नहीं, केवल एक ही प्रकार के क्वेश्चंस हो। फोकस ऑन ऐसे टाइप क्वेश्चंस अलोन, ये भी नहीं है। Is completely based on objective questions, ये भी नहीं है। Is a combination of objective questions, short type questions, essay type questions, तो सभी प्रकार के क्वेश्चंस इसमें होने चाहिए। ये इसका सही आंसर है। Question number 73, which of the following is not a purpose of evaluation in education? इनमें से कौन सा उद्देश्य नहीं है? अब आपको बताना है कौन सा उद्देश्य इसमें नहीं है। असेसमेंट ऑफ अटेनमेंट, अटेनमेंट का मतलब कितना उसने सीखा, उसका असेसमेंट करना, ये तो है।
Measurement of the value of teaching methods, teaching methods की कितनी उपयोगिता है, आपने जिस मेथड से पढ़ाया बच्चा उस मेथड से कितना सीखा, इसका भी मेजरमेंट करना यह भी ठीक है। Collection of information about the parents of the learners, ये नहीं है, ये है। डायग्नोज द डिफिकल्टीज, ये भी है, तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा। Question number 74, 74 questions. Peer evaluation takes place, peer evaluation कब होता है? जब उसके साथी, a student's work is evaluated by one or more students of his or her group, जब बच्चे के ग्रुप के ही बच्चे उसका इवैल्यूएशन करते हैं तब होता है ये, तो ये सही है इसका आंसर। ऑल द टीचर्स ये नहीं है, students work is evaluated by all the teachers ये नहीं, a teacher's work is evaluated by all the students ये नहीं, a teacher's work is, teachers work का तो क्यों होगा, ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या है? ए इसका सही आंसर है। दिख रहा है अभी सबको? अब चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 75, और ये आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन होगा 75। जल्दी एक दो क्लास और अपन करेंगे, तो आज आप लोग ये काम जरूर कर दीजिएगा कि इस क्लास को सभी बच्चों के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा। ज्यादा से ज्यादा लोगों को ये क्लास पहुंचनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा बच्चों का फायदा होना चाहिए। जब अपन सब मिलकर इतनी मेहनत कर रहे हैं तो ये आपका नैतिक कर्तव्य भी बनता है कि आप पे खूब इसको शेयर करें। Evaluation in a teaching program takes place only at the end of the year, नहीं। इवैल्यूएशन कब होता है? Takes place only at the end of the lesson, नहीं। Is continuous process, evaluation जो होता है वो क्या होती है? कंटिन्यूअस प्रोसेस होती है and goes on during lessons also, lessons के दौरान भी हो सकती है। Is not an integral part of teaching, नहीं, नॉट नहीं है, इंटीग्रल पार्ट। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। इस प्रकार से हमने आज 75 क्वेश्चंस कर लिए हैं, जल्दी ही बाकी के क्वेश्चंस भी हम करेंगे। और thank you, thank you very much.